कुरोना की दूसरी लेहर ने तबाही मचा रखी है इस लेहर ने तमाम वेवस्थाओं को पटकनी दे दी है किंदर सरकार हो या राज्य सरकारे सभी को इस बात की चिंता है कि आगे क्या होगा क्या करना चाहिए जहाए एक तरफ सरकार सकत कदम उठा रही है कई जगहों पकर फ्यू लगा रही है तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बिना थके बिना रुके बस अपना काम कर रहे हैं अपने करतब्वे को निभा रहे हैं जनता की सेवा करने की जो कसमनों ने खाय थी उसे पूरा कर रहे हैं जे हां कुरोना वारिस की चपेट में आने के बाद भी लख नौ नगार दिगम के मुक्छ अकर अधिकारी अशोग सिर्ग ने एसी ही मिसाल पेश की है कि उन्हें देखकर उनके जज़वे को देखकर आप भी उन्हें सलाम करें तरसल नगार दिगम के मुक्राद कर अध तारा घंटे की डूटी कर रहे हैं पिसले दिनों नोने के करीब दस हजार ऑनलाइन हाउस टैक्स जमागी है बताते कि रोज सुबह साथ बज़े से सफाई और सैनिटाइजिशन का काम उसके बाद पूरे दिन नगर निगम में हाउस टैक्स वसूली से लेकर उसका विवरंड तयार करवाना शाम को मीडिया को नगर निगम के काम की जानकारी देना और उसके बाद फिर रात बारा बज़े तक किसी एक सून में सैनिटाइजिशन करवाना ये सब काम पूरे जज़बे और होसले के साथ कर रहे हैं इसके साथ ही इनोंने करीब 50,000 घर और 50,000 किलोमेटर नंबी सड़क को सानिटाइज करवाया दो बार कोरोना संक्रमित होने के बाद भी उनका होसला नहीं तूटा है ध्यान दे कि कोरोना ने फिर से अपने प्यार पर सालिने शुरू कर दिये हैं ऐसे में ज़रूरी है कि आप अपना खैर रखिए अपनों का खैर रखिए और ब